जेईई मेन की एग्जाम डेट अनाउंस हो चुकी है और ये साल में चार बार होगी, ये आपको पता चल ही गया होगा। फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, चार बार ये 2021 में एग्जाम होगी। अब सबसे बड़ा प्रश्न हमारे दिमाग में ये आता है कि नीट की एग्जाम कब होगी और क्या ये नीट भी दो बार या तीन बार हो सकती है। तो ये अभी इसके बारे में ऑफिशियल अनाउंस तो हुआ नहीं है, लेकिन मैं मेरे हिसाब से आपको बता दूं कि नीट 2 मई 2021 को ही होगी, ये ज्यादा होने की संभावना नहीं है और ये एग्जाम डेट आगे बढ़ने की संभावना भी नहीं है, क्योंकि जब जेईई मेन फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई में हो सकती है तो नीट भी 2 मई 2021 को ही होगी। दूसरी बात है, हम ये सोचते हैं कि ये कितनी बार होगी, तो अभी तक ये एक ही बार हो सकती है ऑफलाइन मोड में, क्योंकि ऑनलाइन मोड के लिए काफी सारे अरेंजमेंट करने होंगे, काफी सारी प्लानिंग्स करनी होंगी। तो अभी तक ऐसा ही लग रहा है कि ये ऑफलाइन मोड में एक ही बार होगी और वो 2 मई 21 को ही होगी। अब मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये अनाउंस होते रहेंगे, ये सिचुएशन के अनुसार होगा कि आगे क्या होगा, कब होगी, लेकिन आपको मान के चलना है कि ये 2 मई 2021 को ही होगी। लेकिन आपको एक चीज का ध्यान रखना है, एग्जाम चाहे कितनी भी बार हो, आ, किस भी समय हो, आपको अपने स्टडी पर ध्यान देना है, वो ही काम आएगी, आपकी स्टडी ही काम आएगी। अगर आपकी स्टडी अच्छी तरह से है तो आपकी तरफ से एग्जाम चाहे तीन बार हो या पांच बार हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आपकी स्टडी अच्छी होनी चाहिए। एग्जाम डेट कोई भी हो, इससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता, आपको अपने स्टडी अच्छी तरह से करना है, तैयार रहना है हर समय कि एग्जाम कभी भी हो सकती है। ये 2 मई को भी अनाउंस कर सकते हैं या फिर या 5 7 10 दिन आगे भी इसको बढ़ा सकते हैं, लेकिन आप अगर आपकी स्टडी अच्छी है तो इसमें आपको कोई टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। मेरा कहने का मतलब यही है, मैं आपको यही कहना चाहूंगा, अभी आप मान के चलो कि एग्जाम 2 मई 21 को ही है और आपने उसी हिसाब से प्रिपरेशन करनी है। आगे आपके पास में ये इस प्रकार की कई न्यूज आएंगी कि ये दो बार हो सकता है, आगे बढ़ेगा, तो आपने इनकी तरफ में बिल्कुल ध्यान नहीं देना है, आपने अपने स्टडी की तरफ में ध्यान देना है। अगर आपकी स्टडी अच्छी है तो दो बार हो या तीन बार, उससे आपको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। आपने अपना समय इसमें बिल्कुल ही वेस्ट नहीं करना है कि ये एग्जाम कब होगी, क्या होगा आगे। अगर आपकी स्टडी अच्छी है तो आपके फेवर में ही सब कुछ है। सिलेबस रिड्यूस को लेकर ये बिल्कुल तय हो चुका है कि जब जेईई मेन का सिलेबस रिड्यूस नहीं हो रहा है तो नीट का भी सिलेबस बिल्कुल भी रिड्यूस नहीं होगा। आपको फुल सिलेबस के साथ में तैयारी करनी है। आगे पैटर्न होगा वो पूरा अभी तक का यही है कि 180 क्वेश्चंस आ सकते हैं, उसमें आगे क्या करते हैं ये क्या नहीं करते हैं वो बात की बात है, लेकिन आगे आपको सिलेबस, पूरे सिलेबस की ही तैयारी करनी है। इस वीडियो का सारांश यही है। मेरा कहने का मतलब यही है कि नीट की जो एग्जाम होनी है वो 2 मई 2020 को ही होगी। सिलेबस में कोई चेंजिंग नहीं होगी, पूरा सिलेबस होगा। आपको इसी हिसाब से प्रिपरेशन करना है और प्रिपरेशन अच्छी तरह करके आपको नीट 21 के लिए अच्छा स्कोर लाके अच्छे मेडिकल कॉलेज में एडमिशन लेना है। ये बातें हमें तब याद आती हैं, ये पछतावा तब होता है जब हमारा रिजल्ट आता है, हम काउंसलिंग के लिए तैयार होते हैं, तब हमें पता लगता है कि हम अगर थोड़ी सी मेहनत भी और कर लेते तो हमारे को अच्छी कॉलेज मिल जाती, हमारा सिलेक्शन हो जाता, लेकिन वो काफी समय निकल चुका होता है, उस समय कुछ भी नहीं होता है। तो आपको अभी से अपने आप को तैयार करना होगा, अपने आप को इस तरीके से ढालना होगा कि आप टू मई 21 को एक अच्छा स्कोर खड़ा कर पाएंगे, एक अच्छे कॉन्फिडेंस के साथ में एग्जाम दे पाएंगे। और यह तभी संभव होगा जब आप दिन रात एक करेंगे अभी से। तो अगर आपने नीट 21 की एग्जाम देनी है तो अभी से आपको बिल्कुल तैयारी के लिए जुट जाना है, रात दिन एक कर देना है। अभी समय कम बचा है, इसी कम समय में आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं और फिर अच्छी मेडिकल कॉलेज ले सकते हैं। तो दोस्तों, इसी आशा के साथ, इसी विश्वास के साथ कि आप अच्छी तैयारी करेंगे, मैं आपसे फिर मिलूंगा। तब तक मैं आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।